Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हम लोगों ने विशेषण का किया था। जिन बच्चों ने नहीं देखा है उसको देखिएगा प्लीज़, क्योंकि जैसे ही topic complete हो जाएंगे, language 1 का स्टूडेंट हो चाहे 2 का हो, सभी बच्चों को जितने भी topic हैं इससे संबंधित जो टफ क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं एग्जाम में वो भी हम करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए सबसे पहले तो topic जो है वो बेसिक से आपको यही चीज़ समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए लास्ट वीडियो के कुछ क्वेश्चन थे, तो एक क्वेश्चन था अंजू शेखावत का कि खर्च जो है वह क्या है। तो देखिए खर्च जो है वो भाववाचक संज्ञा होगी, ठीक है। और इस खर्च से ही अगर कहा जाए कि विशेषण कैसे बनाएं, तो खर्च में ईला प्रत्यय लगाएंगे तो वो बनेगा खर्चीला, तब क्या बन जाएगा, विशेषण बन जाएगा। जैसे वह खर्चीला व्यक्ति है, तो व्यक्ति कैसा है, खर्चीला, ठीक है, तो वो बन जाएगी विशेषण। तो समझ में आया होगा, खर्च जो है वो भाववाचक संज्ञा है। नेक्स्ट जो है वो स्वीटी शर्मा जो है, उनका नाम जो है वो मैंने गलती से श्वेता शर्मा बोल दिया था लास्ट वीडियो में। तो देखिए आ, मैंने थोड़ा सा स्पीड में बोला था, तो देखिए कोई बात नहीं, श्वेता शर्मा, मैं आपका नाम जो है वो स्वीटी शर्मा ही लूँगी, तो आप इसका टेंशन ना करें कि आपका नाम जो है वो मैंने चेंज कर दिया। नेक्स्ट जो ऊषा पवार हैं वो बार बार ये कहती हैं कि वीडियो जो है वो बच्चे लाइक नहीं करते हैं। देखिए ऊषा जी, आप इस चीज़ को बिल्कुल भी ना सोचें, क्योंकि ये मुझे भी पता रहता है कि बच्चे जो हैं वो पढ़ते तो काफ़ी हैं, लेकिन लाइक करने में, उनको एक बटन को प्रेस करने में है उनको बहुत जोर पड़ता है, ठीक है। आप लोगों को पढ़ने के लिए तो बेस्ट से बेस्ट चाहिए, लेकिन हमें भी कुछ चाहिए होता है। वीडियो को अगर आप केवल लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, तो इससे आपका तो कोई नुकसान नहीं होगा। इस चीज़ को यदि सभी समझ जाएं तो कोई प्रॉब्लम ही ना हो, ठीक है। तो मैं तो यहाँ पर यूट्यूब पर बिल्कुल free में ही सारे वीडियो जो है वो डालती हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं करती हूँ कि आप लोगों को पीडीएफ जो है वो मिल रही है तो वो अलग है, या यूट्यूब चैनल पर जो पढ़ा रही हूँ वो अलग है, बिल्कुल सेम है। जिन बच्चों ने पीडीएफ ली है उनको पता है यूट्यूब चैनल पर सभी वीडियोस free में पड़े हुए हैं, आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग ही आप लोग पीडीएफ खरीद भी रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों की सुविधा के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट देखिए भावेश पुनिया जो है वो कह रही हैं कि नेट की तैयारी करती थी वो, अब वो REET की तैयारी कर सकती हैं क्या? तो देखिए आप ये सोच लीजिए, अभी एग्जाम की डेट जो है वो आपको एक दो दिन में पता लग जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हो।
आप अगर एसएसटी के स्टूडेंट हो तो आप बिल्कुल चैनल की प्लेलिस्ट पर सभी वीडियो जो है history geography polity के बिल्कुल free में पड़े हुए हैं। साठ मार्क्स का आपका एसएसटी का पोर्शन आता है और हिंदी जो है वो मैं आपकी थर्टी मार्क्स की करा ही रही हूँ। एसएसटी की शिक्षण विधियाँ जो हैं वो भी यहाँ चैनल पर होती हैं, तो आप वहाँ से बहुत अच्छे से कर सकते हो। और यदि आपके पास टाइम फिर भी कम रह जाता है तो आप क्या करिए, पीडीएफ जो है वो आप ले लीजिए। तो ये मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं होगा, तो आप पीडीएफ लेकर जो है वो अपने कम समय में तैयारी कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि नेट की तैयारी भी की है आपने तो इतना तो आपने पढ़ा ही होगा। नेक्स्ट जो पूजा है वो कह रही हैं कि हमारे इसमें सिलेबस में क्रिया जो टॉपिक नहीं है। देखिए जो लैंग्वेज टू है उसके अंदर क्रिया का टॉपिक है, लेकिन जब आ जाएगा कि संज्ञा से विशेषण बनाओ, सर्वनाम से विशेषण बनाओ, क्रिया से विशेषण बनाओ, तब आप क्या करोगे? तब आपको क्रिया का टॉपिक आना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए क्रिया का टॉपिक जो है वह भी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्रिया का टॉपिक। तो सबसे पहले तो ये बताते हैं, आप लोगों का थोड़ा सा टाइम ले लेती हूँ लेकिन आप लोगों के लिए ही है ये सब भी, कि क्रिया क्या होती है। क्रिया का अर्थ क्या होता है? करना होता है। क्रिया का अर्थ क्या है? करना। क्रिया के बिना कोई वाक्य जो है वो पूरा नहीं होता है, ठीक है। अगर संस्कृत में बात करें तो जो क्रिया रूप है उसको क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। और इसी धातु में अगर ना जोड़ दें तो क्या बन जाएगा? क्रियापद बन जाएगा। जैसे पढ़ में अगर ना जोड़ दें तो पढ़ना बन जाएगा, उठ में ना जोड़ दें तो उठना बन जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो क्रिया के जो भेद होते हैं वो कितने होते हैं? क्रिया के भेद जो है वो काल के आधार पर भी होते हैं, संरचना के आधार पर भी होते हैं और कर्म के आधार पर भी होते हैं। तो आपको तो क्रिया के भेद जो कर्म के आधार पर बहुत याद रखने जरूरी हैं। दो होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। जिसमें सकर्मक क्रिया क्या होती है? जिस क्रिया का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है तो वो है सकर्मक क्रिया। कैसे? जैसे कि गीता सितार बजा रही है, तो सीता क्या बजा रही है? सितार बजा रही है। तो यहाँ पर क्रिया का फल जो है वो कर्ता को छोड़ के किस पे पड़ रहा है? कर्म पर पड़ रहा है, ठीक है। और थोड़ी सी ट्रिक है कि सीता क्या बजा रही है, जहां क्या का प्रश्न आता है क्रिया हो जाती है सकर्मक, और जहां पर क्या का प्रश्न नहीं आता है, जैसे कि वह सोती है, तो वह क्या सोती है, कोई भी आंसर नहीं आएगा। तो क्या होगी क्रिया जो होगी वो अकर्मक क्रिया होगी। जिस वाक्य में क्रिया का प्रभाव जो है उसका जो फल है वो केवल कर्ता पर ही पड़े, कर्म की वहां पर कोई भी संभावना नहीं रहे, तो वह क्रिया होगी अकर्मक क्रिया।
तो सकर्मक और अकर्मक, कर्म के आधार पर क्रियाएँ होती हैं, इनको आपको याद रखना है, ठीक है? इसके अलावा काल के आधार पर होती है, वर्तमान कालिक क्रिया, भविष्यकालिक क्रिया, भूतकालिक क्रिया, ठीक है? तो यहाँ आपका जब काल का टॉपिक आएगा, वहाँ आपको ये चीज देखने को मिलेगी, तो वहाँ क्लियर होगा। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, वाक्य में जहाँ कर्म की आवश्यकता नहीं होती है वहाँ क्रिया होती है। तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। वाक्य में जहाँ कर्म की आवश्यकता नहीं होती वहाँ क्रिया कैसी होगी? सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया, पूर्ण एवं कर्मक या एक भी नहीं। तो वाक्य में जहाँ कर्म की आवश्यकता ही ना हो तो कैसी होगी क्रिया? बिल्कुल क्रिया होगी अकर्मक क्रिया। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कर्म के आधार पर हम देखते हैं क्रिया के दो भेद, सकर्मक और अकर्मक। जिस वाक्य में क्रिया का प्रभाव जो है वो केवल कर्ता पर पड़ता है तो वह अकर्मक है, और जहाँ कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता है तो वह है सकर्मक क्रिया। नरेश मैदान में दौड़ रहा है, इस वाक्य में क्रिया है, अकर्मक है, सकर्मक है, पूर्ण सकर्मक है या प्रेरणार्थक क्रिया है। तो सोचिए इसमें क्या हो सकता है। तो बिल्कुल इतनी क्लियरिटी के साथ डेफिनेशन जो है वो मैं आपको बताई अभी अभी कि यहाँ देखिए क्या क्या प्रश्न जो है वो लगाकर देखिए। नरेश मैदान में दौड़ रहा है, नरेश क्या दौड़ रहा है, क्या आपको उत्तर मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। तो आंसर क्या आएगा? अकर्मक क्रिया। जिस क्रिया के कार्य का फल कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता है तो उसे क्या कहते हैं? अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर कर्म पर पड़ रहा है, कार्य का जो फल है वो किस पर पड़ रहा है? कर्ता पर न होकर कर्म पर पड़ रहा है। तो आंसर क्या होगा? सकर्मक क्रिया। जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि गीता सितार बजा रही है, ठीक है, तो वहाँ पर सितार जो है उस पर क्या पड़ रहा था? बल पड़ रहा था, ठीक है। तो कर्ता का फल जो है वो, कार्य का फल जो है वह कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता है, तो सकर्मक क्रिया। अब देखिए द्विकर्मक क्रिया क्या होती है? जो अकर्मक क्रिया है इसके दो भेद होते हैं, एक कर्मक और द्विकर्मक, ठीक है। तो एक कर्मक जिसमें कि एक कार्य हो रहा है, द्विकर्मक जिसमें कि दो कार्य हो रहे हो। तो इतना डीप में जाके जो है वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर है, किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है?
वह पढ़ रहा था, उसने पढ़ाई की है, वह पढ़ने वाला है या उसने पढ़ाई कर ली थी। तो इनमें से क्रिया जो है वो भूतकाल में नहीं है। तो देखिए, वह पढ़ रहा था, ठीक है, यहाँ तो बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि क्रिया जो है वह भूतकाल में हो रही थी, ठीक है, और अब भी चल रही है। उसने पढ़ाई की है, अब ये है समझकर ये मत सोचिएगा कि ये वर्तमान हो गई। उसने पढ़ाई की यानी पहले की, ठीक है, यानी उसने पढ़ाई कर ली थी, इसका अर्थ यह है। वह पढ़ने वाला है, तो वह तो पढ़ने वाला है, अभी तो नहीं पढ़ा है वो, ना तो वर्तमान है ना ही भूतकाल है, या क्या है, भविष्यकाल। उसने पढ़ाई कर ली थी, तो उसने पढ़ाई कर ली थी, पहले कर ली थी भूतकाल में। आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। तो इस तरीके से क्रिया के जो है वह प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं। कौन सा शब्द क्रिया नहीं है? गिरवाना, बिछोना, चलाना और लिखवाना। तो यहाँ सोचिए क्रिया कौन सी नहीं है, क्योंकि ना जो प्रत्यय लगा है वह तो सभी में लगा है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी शब्द क्रिया नहीं है? तो बिल्कुल यहाँ पर देखिए गिरवाना जो है वो क्या है, क्रिया है, चलाना क्रिया है, लिखवाना क्रिया है, सभी में क्रिया हो रही है, लेकिन बिछौना जो है वह औना प्रत्यय लग के बना है, यह नहीं है, यह क्रिया नहीं है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? फड़फड़ाना, मिमियाना, झुटलाना या हिनहिनाना। तो निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है, यानी अनुकरण से वो क्रिया नहीं होती। तो देखिए बिल्कुल दिखाई दे रहा है फड़फड़ाना बिल्कुल अनुकरण से होती है ये क्रिया, मिमियाना यह भी अनुकरण से होती है, हिन हिनाना भी होती है, लेकिन झुटलाना नहीं होती है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है? रोना, चिल्लाना, लिखना और सोना। तो जैसा कि मैं आपको कहती हूँ कि व्याकरण में वाक्य में प्रयोग करके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है। तो रोना वह रोती है, चिल्लाना वह चिल्लाती है, ठीक है, वह लिखती है, वह सोती है। तो यहाँ पर कर्म जो है वो ऐड करके देखिए, क्या इनमें से किसमें कर्म जो है वो ऐड हो सकता है, जुड़ सकता है। तो वह रोती है, वह क्या रोती है, यहाँ पर कुछ भी नहीं जोड़ा जा सकता, वह रोती है, ठीक है। ऐसे हो सकता है कि वह जोर से रोती है, लेकिन वह क्या रोती है नहीं आएगा। वह चिल्लाती है, वह क्या चिल्लाती है, यहाँ भी आंसर नहीं आएगा। वह लिखती है, अभी वह पत्र तो लिख सकती है, वह पत्र लिखती है। वह सोती है, तो यह भी, ये तीनों जो है वो अकर्मक के उदाहरण हैं और लिखना जो है वह सकर्मक क्रिया है। चिड़िया आकाश में उड़ रही है, वाक्य में क्रिया है अपूर्ण, सकर्मक, अकर्मक या प्रेरणार्थक। तो सोचिए, चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में क्रिया कौन सी है? तो देखिए, चिड़िया आकाश में उड़ रही है, चिड़िया क्या उड़ रही है, अब आपको समझ में आ गया होगा क्या है, अकर्मक क्रिया। यहाँ पर आंसर नहीं आया। और यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर क्रिया का प्रभाव जो है वो केवल कर्ता पर पड़ रहा है। जिस क्रिया को कर्ता स्वयं न करके दूसरों को करने के लिए प्रेरित करता है उसे कहते हैं आज्ञार्थक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, कर्म के आधार पर दो प्रकार की होती हैं क्रिया, सकर्मक और अकर्मक। काल के आधार पर तीन होती हैं, वर्तमान, भूत, भविष्य क्रिया, ठीक है। और संरचना के आधार पर जो है वो पांच प्रकार की होती हैं क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया और कृदंत क्रिया, ठीक है। तो इतना ज्यादा डीप में नहीं आता है, लेकिन यहाँ वाक्य से ही पता लग रहा है कि आंसर जो है वो क्या होगा। यहाँ पर स्वयं ना करके दूसरों को करने के लिए के लिए प्रेरित किया जा रहा है, तो आज्ञा तो नहीं है, संयुक्त क्रिया भी नहीं है, या क्या है, बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है, प्रेरित किया जा रहा है तो प्रेरणार्थक क्रिया है। सुरेश दौड़ता है, रेखांकित पद में क्रिया है प्रेरणार्थक, आज्ञार्थक, अकर्मक या पूर्वकालिक। तो सोचिए, सुरेश दौड़ता है, इस रेखांकित पद में क्रिया है, तो यहाँ प्रेरणार्थक क्रिया है, आज्ञार्थक क्रिया है, अकर्मक क्रिया है या पूर्वकालिक क्रिया है। तो यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट है कि क्रिया जो है इसका प्रभाव किस पर पड़ रहा है, सीधा सुरेश पर पड़ रहा है, कर्म का यहाँ पर कोई भी रोल नहीं है, इसीलिए कौन सी क्रिया है, अकर्मक क्रिया। तो आज मैंने दस ही क्वेश्चन लिए थे, तो यहाँ पर बहुत ही इजी सा कंसेप्ट जो है वो आपको समझ में आना चाहिए। जब क्रिया विशेषण करोगे तो वहां भी आपको ये चीज काम आएगी, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो इस संज्ञा से विशेषण बनाना, सर्वनाम से विशेषण बनाना, ठीक है, भाववाचक संज्ञा से विशेषण और क्रिया से विशेषण, तो ऐसे क्वेश्चन जो है वह भी आते हैं। और जब काल करोगे तो वहां पर आपको क्रिया जो है वह भी पूछी जाती है।
तो इस तरीके से दस क्वेश्चन में आपका कंसेप्ट जो है क्लियर हुआ होगा और थोड़ा सा आप याद रखिएगा क्रिया किसे कहते हैं और कर्म के आधार पर सकर्मक और अकर्मक क्रिया जो है वह कैसे बनती है। ठीक है? तो चलिए इवनिंग में आपका test होगा तो आप लोग तैयार रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.